आज के वीडियो में बात करेंगे RBI की sovereign gold bond scheme के बारे में। August 3 से 7 तारीख तक ये चालू होने वाली है। Features के बारे में आपको बताएँगे, इसके क्या ऑब्जेक्टिव्स है RBI और Government ऑफ इंडिया ये ऐसी स्कीम क्यों लाती है वो हम आपको बताएँगे, क्या एडवांटेज है क्या डिसएडवांटेज है, सब कुछ बताएँगे इस स्कीम के बारे में, और किस टाइप के निवेशक को gold bond scheme में इन्वेस्ट करना चाहिए उसकी भी एनालिसिस करेंगे। दोस्तों लास्ट तक बने रहिएगा, कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन छूट ना जाए। दोस्तों सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, जो issue price है वो है 5334, यानी 5334 पर ग्राम। बहुत डिटेल में आपको थोड़ी देर में बताऊँगा, लेकिन अगर आप अप्लाई करते हैं ऑनलाइन तो 50 रुपीस पर ग्राम का आपको डिस्काउंट मिलेगा, यानी 5284 पर ग्राम आपका टोटल कॉस्ट पड़ेगा दोस्तों। और डेट क्या है, August 3 से August 7 2020। तो दोस्तों ये जो 5 दिन का डेट है आपको उसी समय इन्वेस्ट करना है अगर आपको इंटरेस्ट है तो। तो दोस्तों एक चीज समझ के रखिए, ये जो स्कीम है हर महीने आ रही है, पिछले 4-5 महीनों से अप्रैल से आ रही है। जैसे जुलाई का डेटा दूं, जुलाई 6 से 10 ये 5 दिन के लिए स्कीम थी, 4852 था भाव, तो अभी आप देखेंगे 5284 है। तो दोस्तों ये जो कैलकुलेशन होता है ये पिछले 3 दिन का कैलकुलेशन, जो भी गोल्ड का भाव है, जो बुलियन इंडस्ट्री का जो भाव है, उसके एवरेज को लिया जाता है। तो वो जो एवरेज आया उस एवरेज के बाद में अभी आप फिलहाल देख भी सकते हैं, तो उस हिसाब से RBI ने ये जो कैलकुलेशन की है तो 5284 का जो भाव है, इनफैक्ट इससे ज्यादा का ही आया है दोस्तों, ये तो 50 रुपीज डिस्काउंट का मैं ये डिटेल आपको मैं दे रहा हूं। तो 5284 अभी फिलहाल ये भाव निश्चित हुआ है अगर आप ऑनलाइन करते हैं तो। तो दोस्तों 6 ट्रेंचेस टोटल आने वाले हैं। अगला ट्रेंच जो रहेगा वो सितंबर के महीने में भी आने वाला है, यानी अप्रैल से आ रहा है, अप्रैल में, जून, जुलाई, August, सितंबर। 4 केजी अगर आप, आप अप्लाई करना है तो इंडिविजुअल एच यू एफ 4 केजी अप्लाई कर सकते हैं। ट्रस्ट जो होते हैं वो उससे ज्यादा का भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, देखिए आपको मिलेगा 2.5% annual interest rate, semi annual payment, यानी कि 0.62 0.63% आपको अकाउंट में हर 3 महीने में ये पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। लेकिन ये 2.5% एनुअल interest rate आपको मिलेगा। मैच्योरिटी कितने की है, 8 साल की है। तो दोस्तों ये चीज समझ कर रखिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए ज्यादा सही है। पांचवें, छठवें, सातवें साल में आप एग्जिट भी हो सकते हैं क्योंकि ये सेकेंडरी मार्केट में ट्रेडिंग भी इसकी शुरू हो जाएगी। Payment on interest disbursement date, तो आपको किस दिन पेमेंट मिलेगा समझ लीजिए छठवें साल में आपने एग्जिट किया तो जो भी interest rate की, जो भी इंटरेस्ट पेमेंट की डेट आ रही होगी उस डेट को आपको पूरा पैसा मिल जाएगा अगर उस समय अगर आप बाहर होते हैं तो।
अब यहाँ पर एक चीज है, अगर आप पूरा आठ साल इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो जो भी कैपिटल गेन्स है वो टैक्स फ्री है। समझने की कोशिश करें, समझ लीजिए आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए, आठ साल के बाद जो आपके गोल्ड की वैल्यू थी वो हो गई दो लाख रुपए। तो आपका जो एक लाख रुपया का जो कैपिटल जो भी गेन हुआ है ये पूरा टैक्स फ्री हो जाएगा। लेकिन समझ लीजिए आपने पांचवें, छठवें, सातवें साल में अगर आपने आप एग्जिट हुए हैं तो फिर आपको लॉन्ग टर्म जो भी एलटीसीजी है वो लगेगा ही दोस्तों। तो ये एक चीज फायदा है जो फिजिकल गोल्ड खरीदने पर आपको नहीं मिलता है दोस्तों। लेकिन ये जो interest है 2.5%, ये जो आपको मिलेगा हर क्वार्टर में, तो ये दोस्तों ये यहाँ पर टैक्स होता है, यानी आपकी इनकम के साथ ये ऐड हो जाता है। तो दोस्तों Government ऐसी स्कीम क्यों ला रही है, गोल्ड को लेकर ये स्कीम क्यों ला रही है? क्योंकि Government चाहती है गोल्ड को फाइनेंशियल सेविंग का एक हिस्सा बनाया जाए। जैसा कि आप डीमैट में स्टॉक को, म्यूचुअल फंड्स को खरीदते हैं, वैसे ही गोल्ड को भी आप पेपर में या डीमैट के फॉर्म में, फाइनेंशियल सेविंग के फॉर्म में खरीदे। आप उसको फिजिकल फॉर्म में नहीं खरीदे, क्योंकि देखिए फिजिकल फॉर्म में आपको वियर एंड टीयर का खतरा होता है, चोरी का खतरा होता है, वो सब रिस्क तो होते ही है, और वहां पर taxation के भी इश्यूज आते हैं, तो वो सब भी बहुत सारी चीजें होती है। तो Government फिजिकल गोल्ड का डिमांड को कम करना चाहती है, और गोल्ड चूंकि सबको बहुत ही प्यारा है तो आप गोल्ड रखिए, लेकिन वर्चुअली रखिए, ऐसा Government का कहना है। जितना हो सके फिजिकल गोल्ड को कम रखिए, ये है Government का ऑब्जेक्टिव। तो gold bond के क्या advantages है? देखिए, अगर भविष्य में आपको लोन लेनी है तो आप इसको एज ए कोलेटरल यूज कर सकते हैं। gold bond जो है डीमैट के फॉर्म में रहेंगे, RBI की बुक्स में रहेंगे दोस्तों। तो इसका मतलब है सेफ्टी सिक्योरिटी की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, जो कि फिजिकल जो गोल्ड होता है उसमें करनी पड़ती है। टैक्स बेनिफिट है जो कैपिटल गेन्स है, जैसे कि हमने आपको बताया, अगर आपका जो भी रिटर्न बनता है आठ साल के बाद जो भी रिटर्न बनता है वो टोटल आपके हाथ में टैक्स फ्री रहेगा दोस्तों। प्यूरिटी बिल्कुल हाई है, बस आपके हाथ में गोल्ड नहीं है, सोना आपके हाथ में नहीं है, क्योंकि ये फिजिकल गोल्ड नहीं है। और पांच साल के बाद ये ट्रेड भी हो सकता है, पांच छह साल के बाद अगर आपको निकलना है तो आप बेच के निकल भी सकते हैं, लेकिन तब taxation लगेंगे दोस्तों, वो चीज को आप ध्यान में रखें। कोई रिस्क नहीं है थेफ्ट का, चोरी होने का, और बिल्कुल सिक्योर स्टोरेज है, Government के पास है स्टोरेज और RBI के पास है। लेकिन अगर फायदे हैं तो कुछ जो दूसरी चीजें हैं उस पर भी ध्यान देना जरूरी है दोस्तों। ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, ये जो इन्वेस्टमेंट है ऐसा नहीं है कि आप दो महीने बाद, चार महीने बाद आप निकल सके। तो जो लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं उन्हीं इन्वेस्टर्स को यहाँ पर ध्यान देना चाहिए दोस्तों।
और ये स्टॉक मार्केट के हिसाब से मूव नहीं करता है। देखिए दोस्तों, गोल्ड और स्टॉक मार्केट ये दोनों साथ साथ मूव नहीं करते हैं। तो कल अगर स्टॉक मार्केट अच्छे से अगर ऊपर चली गई तो ऐसा नहीं है कि ये भी उस हिसाब से ऊपर जाएगा, या फिर उल्टा भी हो सकता है, स्टॉक मार्केट नीचे जाए तो ये भी नीचे जाए, ऐसा ऐसा कोई दोनों में कोरिलेशन नहीं होता है। तो ये चीज को भी आप ध्यान में रखें। तो ये एक सेपरेट एसेट क्लास है गोल्ड टोटली दोस्तों। जो गोल्ड का price रहेगा उसके ऊपर ही जो डिमांड सप्लाई रहेगी। अभी आप फिलहाल पिछले एक साल में ही देख सकते हैं गोल्ड का price कितना ऊपर गढ़ चला गया है, 40-50% तक ऊपर चला गया है। लेकिन आप वही 2015 में 16 में उस समय आप देखिए तो गोल्ड का price एकदम स्टैग्नेंट था दोस्तों। आज गोल्ड में interest है, तो वो चीज को आप ध्यान में रखें, ये पूरा गोल्ड price के मूवमेंट पर ये आधारित है दोस्तों। अंत में किस तरीके के जो इन्वेस्टर है ये उनके लिए यूजफुल है? लो रिस्क इन्वेस्टर। देखिए ऐसा आज की तारीख में ऐसे भी इन्वेस्टर है जो कहते हैं जो एफडी से भी सुरक्षित रिटर्न चाहते हैं दोस्तों, सेविंग अकाउंट से भी सुरक्षित रिटर्न चाहते हैं, तो ये तो बिल्कुल Government और RBI का बैक्ट है, तो आप इस पर 100% आप निश्चिंत हो सकते हैं। तो बिल्कुल लो रिस्क इन्वेस्टर्स, लेकिन लो रिस्क है तो आपको रिटर्न भी जो है हर साल का अढ़ाई परसेंट है दोस्तों, वो चीज को भी आप ध्यान में जरूर रखें। और जो लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं, जो ये पॉइंट को हम इससे पहले भी बता चुके हैं, जो अगर आप लॉन्ग टर्म जो भी पैसा है आठ साल के लिए रखना चाहते हैं जो पैसा, वो आप इस gold bond फंड में आप रख सकते हैं दोस्तों। जिन्हें थोड़ा सा स्टेबल रिटर्न्स चाहिए कि थोड़ा उनको पता हो कि भैया ठीक है मेरे को एक महीने के बाद इतना पैसा मिलेगा, सॉरी तीन महीने के बाद इतना पैसा मिलेगा, तो उन इन्वेस्टर्स के लिए ठीक है, क्योंकि पॉइंट सिक्स टू परसेंट तो जो है वो हर तीन महीने में आपके अकाउंट में खाते में आता ही रहेगा। लेकिन वो सब गोल्ड के price पर भी डिपेंडेंट है दोस्तों, उसको मैं बार बार रिपीट कर दूं दोस्तों। और जिन इन्वेस्टर्स को थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन चाहिए, देखिए दोस्तों इक्विटी तो है ही, डेट भी है, डेट यानी फिक्स्ड डिपॉजिट्स हुआ या डेट बॉन्ड फंड्स हुए वो, या फिर अगर आप रियल एस्टेट ले वो भी एक तरीके से एसेट क्लास हुआ। तो ये जो चौथा एसेट क्लास है जो कमोडिटी है, गोल्ड है, तो जिनको गोल्ड में भी थोड़ा सा इन्वेस्ट करना है, बहुत सारे फाइनेंशियल प्लानर्स पांच परसेंट दस परसेंट की भी राय देते हैं, लेकिन ये अपने आप फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछे तो ज्यादा सही रहेगा दोस्तों। तो जिन्हें डाइवर्सिफिकेशन चाहिए तो उन इन्वेस्टर्स के लिए भी ये gold bond फंड बिल्कुल यूजफुल है दोस्तों। अपने व्यूज जरूर दीजिए, कोई भी प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, उसका उत्तर हम देंगे दोस्तों। अब वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद आपके टाइम के लिए।